असलाम अलेकूम मैंसेर्फ दुबहर उसमान और मेरे जो ग्रूप में नाम है महमूद अतनार कि आज हम टोपिक्स डिसक्रस करने जा रहे हैं में आता जी क्लोड कॉम्प्यूटिंग क्लस्टर कॉम्प्यूटिंग और ग्रेड कॉम्प्यूटिंग सबसे पहले देख लेते हम क्लोड कॉम्प्यूटिंग क्लोड कॉम्प्यूटिंग जो हमें प्रोवाइड करती है एप्लिकेशन को असेस्ट प्रोवाइड करती है और इंटरनेट इसमें हम एप्लिकेशन को ओनलाइन ही कस्टमाइज कर सकते हैं करियाट कर सकते हैं मतलब कि इ ये सब क्लोड कॉंपर्टिंग में ही आ जाता है अच्छा जी क्लोड क्या है क्लोड का जैसे ही नाम आए का पहले सबसे हमारे जैन में जो आना चाहिए वह यह है कि नेटवर्क या इंटरनेट इसमें दो तरह के सर्विस रज़ा सकती है एक पब्लिक नेटवर्क और दूसरी प्राइवेट नेटवर्क प्राइवेट नेटवर्क में वीपियांस लैन और वन वगार आ सकती है और क्लोड की जो एप्लिकेशन है उनमें आ जाता है इमेल वेब कॉंफियंशिंग यह सारी चीदेशन है वटेस क्लूड कम्प्यूटिंग क्लाव क्लोड कमपीटिंग मेरे डेफिर स्टू मैंश्टिंग को वनिपियूट कम रेञा है वी windows Surprise अप्लिकेशनूं उसमें बैगेशिंग कांठा नेी यह उत्वित करनाई यह ना सिंग और धने में इसकूंटूर में अल्ल ओनलाइन ही data storage करता है ओपनाइन ही application म quartz करता है और और क्लोल CornIVE for 10 dabei उधोर हार्डवएर की असट वह और सॉफ्टव एर्डवेर की कंभेनिशन है कि आध कड्र यह structure क्डालोड कोम्रींड का है तो बेसिक कोंसेप्ट हैं क्लोड को फिर्डेंगे में उसमें आजाता है दो तरह के मोडल सा जाते हैं एक डूपर मोडल और दूसरा है जी सर्विस मोडल मॉडल्स क्या होते हैं डिवल्पन मॉडल्स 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 डिफाइन टाइप ऑफ असेस देता है उसमें वह आजाता है डिवल्पन मॉडल्स और यह किदर लोकेटिड होते हैं इसमें चार तरह की जो आजाती है एक पब्लिक दूसरी प्राइबर्ड और और कम्यूटी अब इनको देख लेते हैं इसमें जो सर्विसिस्टम की सर्विस्ट हैं वह वेलीबल होते हैं पब्लिक के लिए और लेस्ट क्योंकि यह अपन पब्लिक के लिए इसकि ऐख्जेम्पल में आजाता है इमेल होगारा अगे आजाती है प्राइट क्लोड प्राइबेट 만들어 स्केहरे में दोर होती है इस में स्कीरियुटी जाए क्यू MINTIir की होती है इस में प्राइवेड को डूर में आ जेदा यह उसके बाद आजते ही hybrid cloud, hybrid cloud में जो public cloud और private cloud यह mix होता है, public cloud में, जो नौन कृडिकल एक्टीटीज और परफॉर्म होती है और जबके है आः प्राइवरेट क्लॉड में क्रिटीकल एक्टीज परफॉर्म होती है जैसे के वह से मुवालक में वर्टसएप नहीं चलती तो आप वे भीपियर लगाएं लगा के वर्टसप स्टायओ चला जाता ह reference models on which the cloud computing based cloud computing based का भी करती है उसको बताता है यह इसमें तीन तरहा के basic service models आ जाते हैं यह को थाइड infrastructure as a service एक platform as a service और तीसरा जी software as a service एले बात कर लेता हैं infrastructure as a service infrastructure is the delivery of technology infrastructure as an on demands scalable service this service की demand पर ही अपनी service को प्रवाइड करता है infrastructure as a service provides access to fundamental resources such as physical machine virtual machines and virtual story यह जो भी विच्टोल यह फिजिकल machines है उसको जो रिसोर्स प्रवाइड करता है वो इंफरस्ट्रेक्ट्रेक्टर रहे जासर भी से प्रवाइड करता है कि यूजिब बेड़ जुजी यूजिश एुजम्टि टैनर विच्अ इन्वर्मेंट विच्ट्रेक्ट रेख के प्रवाइड के इसके आप से हैं वह यह हैं यह वाली ना कमपनी निक्ने चार्वाइड प्रवाइड प्लाइग आज के अटे लिसे प्लेट्पनिंज प्ले platform as a service provides the runtime environment for application development and deployment tools the platform as a service provides all of facilities required to support the complete life cycle of building and delivery web application and service entirely from the internet which is the web application delivery to provide us with the platform as a service and then we will see the examples of the web services and also the examples of the platform as a service and then we will see the software as a service software as a service is a software delivery methodology that provides license, maintenance and access to software and its functions remotely as a web-based service इतने भी जो service यह assess करता है वो remotely function करती है इसके जो examples में आ जाता है जी इसके फेस्बुक गूगल वगड़ा जो companies बड़ी companies हैं इसके एक्जम्पल्स में आजाता है क्योंकि जाए ऑनलाइन ही सादा कुछ SS करती है दो यू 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 तक लौड यह जितनी भी जो अप्लिकेशन्स हैं यह सारी इसके जाए जाए क्जम्पल्स कि इसमें यूच्व आंता है नेट्फलेक्स सकाइड राइव एमेल फेस्बूक जितने भी सोचल मीडिया प्लेफ़ॉम है सारी इसमें एक्जम्पल्स मैं आ जाता हैं बलकिछ जितनी भी अप्लिकेशन्स हम्योज कर यह सारी। इसके की बात कर देते हैं तो लोगर कुंपुरूटर को जो चैश्ञ आप् गोष्टिष बहुत काम उती है इंपूब प्रॉफॉर्म्स डीटीन सॉफ्ट्वेर की होस्ट को डीउस करता है सब्सक्राइब यूनिवर्स पूरी दुनिया में जो भी डाकोमेट्स हमें उनको बेस सकते हैं इसीली क्रोब्रेट कर सकते हैं अरी के साथ इसके आप इसके कुछ डिस अडवांटिज में आ सकता है कि कॉंस्टनेट इंटरनेट कनेक्शन चाहिए हमें इसके लिए जितने में हमने नेटवर्क नेटवर्क यूज करना है तो इसके लिए कि अगरवर्क पूर्क चाहिए अगरवर्क इसकी स्पीड कम में तो फिर भी इन कामिकर नहुंज को सकता है फीचर्ज लिमितिद्ड होसकते हैं इसलो में चाहिए उसके बाद गय्का जो स्टॉर्ज हम पर ते नहीं होता तो जी मिए आट अब याजिकलोड श््टॉर्ज कलो पास है, SkyDrive, Amazon Cloud Drive, Dropbox, यह हमने नाम सुन ही होगे, यह जितने में हैं, यह Cloud Storage है, इनको बनाने के लिए हमने इसके उपर आकाउंट बनाना है, युजर नेम, और इसके उपर अपना Wi-Fi यूज करते हैं, या पि नेट्वर्क यूज करते हैं, इसके उपर अपना content डालें, अपना and storage, download for storage, download cloud-based app to do on your computer, computer पर को भी app, cloud-based app, install करें, यासी computer में आ जाएगा, शके उपनी जो ऑपने स्ट्यी ड़्रेस को सके और सेव करें then connected to internet of internet to be onтовra a cloud के साथ scan कर लेगा the cloud been accessible form any internet connection जो cloud को यह किसी भी internet गे कर दो है कि अगे अगया आगेज जी डी एक्सक्राइक दोते है क्लस्टर कंप्यूटीं क्लस्टर कंप्यूटीं क्या होता है कि बहुत सारे कंप्यूटर को एक कंप्यूटर के साथ झाहनव को कनेक्ट कर दिया जाता है तो इसे आ झाहते है क्लेस्ट कह नोत किलास्टी कमुंटिंग तब ही को सबस्क्राइब कर दो थाखी दो या दो से जाधा हैं उसमें आजाते हैं Memory, Networking components, processor यह main components cluster कमें दिए हैं आगया जी types cluster की इसमें high availability cluster, load balancing cluster and high performance clusters यह इसके types हैं high availability cluster high availability cluster group of computers that support service application दार केने याइट विलिए रहले विद युटिलाइज्ट गुप अफूंप्टर रहते हैं जो के एप्लिकेशिन को सपोर्ट करते हैं में किस दंख सब्सक्राइब खरीजन को से सब्सक्राइब एइस यजिए डिस्टिडिपूट इस जए नहीं ततो है मथा यह वह वह टैकनिक हैं मतलब के उसे सारे कंपॵिटर्स का जो लोग आ है घुण को distribute कर देती हैं high performance cluster high performance computing uses super computers and computer cluster to solve advance computation problems इतनı भी हाँ वन्य advanced किसम की problems आ जाती हैं तो उनको ये solve करता है by using supercomputers अगे ये cluster की classification इसमें दो तरहां की classification में आ जाती है एक open cluster फिर दूसरे क्लास्टर open cluster में जो तुमाम जो नोर्स होती हैं computer की वह outside में होती है और उसके लिए हमें ज्यादा आईपी चाहिए और ये ज्यादा security इसके लिए चाहिए but they are more flexible and are लेकिन यह ज़ादा फ्लेक्सिबल होते हैं और इसके लिए ज़या इंटनेट और वेब की जो इंप्रमेशन की टास्क हैं यह कर सकते हैं जबके जो लोज क्लेस्टर हैं अब देखेंड जो आइड पर प्रवाइड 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 जिसक्योटी अची है और जिए और गुड्वर कम्प्यूटिंग टास्क को प्रफॉर्म करने के लिए अच्छी है इसमें गूगल सर्च इंजन पर्ट्रोलियम सर्वाइवर सिमुलीशन पर प्रवुटीन एक्स्प्लॉरर अड़्क्यूटिंच इमेज फॉर्कस्टिंग यह कुछ एम आप्लिकेशन से क्लेस्टर की इसमें हमें वेदर फॉर्कस्टिंग बता देता है रहत क्योग्व जल्ज साएच इंगरें यूज करते है यह उसकी एफ्लीकेशन है अच्छा बैनिक फैसे इसमें आ जाते है चाहर तरह के बैनिक इसके खार पर शेशिंग पावर पावर अची हो या प्रशेसिंग पावर इसकी बहुत अची हो जाती है कोस्ट एफिशियन कोस्ट के लिहासे बहुत शेखेहे लिए गोड लेखे लिए अबहूत जितना है रिदर टाइम हो ते यह जाया है इसे च्छाइब गषाथे मुड़ी वैविल के वह अब सकते हैं हो आटाइम benefits benefits may have some awesome processing power the processing power of high-performance computer cluster is same as mainframe computer mainframe computer same as with the many computer in cluster the processing power may even exceed that of mainframe uh we use the computer cluster so that processing power will exceed is cost-efficient uh purchasing server good quality computer such as hp desktop had phones is less expensive than buying one super computer is less expensive than we use a super computer वेदे एब आगे आजी एक्षप्ट इसे इसे ना चाहे एक्षप्ट कर सकते है उसे जितना चाहे इसे नेटर्वर से इस cluster से benefits ले सकते हैं जबके जो में फ्रेम वर्क कंप्यूटर का वो फीक्स्ट होता है उसके और एक टाइम पे का महीं पावर एक टाम पे काम और हमाओ समॉल करें में फ्रेम कंप्यूतर से कशी कंप्यूटर को यूटिलाईज करके यूश कर सोık जीतरा बड़ा अले गहें तो ज्यूता मेंनीफेट हमें देगा एल्टी अवेल्टि में क्लेयों क्विटर पिश्स जाए एक क्म्पीटर में समेald हो जाते है तो सारह क्विटर ही मेंद को छादा कि एक एक काम करसे मारे ये लो गयों करना च्वेल दूसरे खा Гर उपर अब तो इसे हैं फच्छ उपर क्रंथ हो जाता है है तो इससे कोई भी हमारी सर्विसिस में कोई भी इंट्रक्शन नहीं आता है अगे जी चैलेंज इस क्लुस्टर कंप्यूटिंग है कि साइज स्केबल्टी फीजिकल एंड अप्लिकेशन साइज साइज बहुत सारे कंप्यूटर्स को जोड़ते जाएं तो वो एक बहुत ही बड़ा ग्रूप बन जाएंगे तो उनका तो एक मसला होगा उनको लखने का उनसे काम देने का एह को सिंगल सीस्टम ही मत लोगें गल Lego on system मतलब के ही एक सिस्टम लेकवएं पास्टम एक ही सिस्टम हो डिख 주 sony में तो बहुत प्रूप दूप रखनी परदने मिपने वखने एक ही सिस्टम क्योंकी बहुत सारे हमने leka phones को रुखते हैंयं चिनको और एक ही system शुक्र बना होते हैं हमने security and encryption cluster of clusters security का बहुत मसला हो सकता है क्योंके clusters और clusters होते हैं भहुत saare computers होते हैं सबकी security and security को manage करना वो थोड़ा money यह चैलिंज हो सकता है इन्हेंस्ट अगर वह इतने बड़े क्लिस्टर को मैंज करना मैंने से ना कर पाये तो भी एक बहुत बड़ा मसला है सब्सक्राइब है तो दो मैं लिएकुंट जैलें रचन कौляस्टर कंपिरभी चीप डिटेःटीटि न स्रवीश में बहुत ही कं बहुत ही कंम प्राइज में हम सर्विस ले सकते हैं इस विल्लेश जब्करी में रख स्लूशन में पर सूश्य अं है जादा बहेंगे होते हैं उसकी बाद निसमत हम इसे चीप चीप अमॉंट में इसे काम दे सकते हैं cluster-based super computers can be seen everywhere cluster-based super computers होते हैं जैसे के बहुत सारे companies जो आपकाव लेती हैं जैसे Google वह गारा कि अग्जेंपल आई थी वह वह भी cluster computer use करते हैं इसके बाद offer increment growth and matches with finding patterns है हमारी जो growth है वह बढ़ती है इसके साथ new trends in hardware software technology are likely to make cluster mode promising जो भी software और न्यू टेकनोलोजी से हैं उनको हम clusters के अंदर अंदर प्रेजन करके हम इनसे वह ज़्यादा काम ले सकते हैं कि आगे अजी grid computing grid computing का topic मेरे ग्रूब में अटमा मजलान वह प्रेजन करेंगे अस्लाम लेक्ट करेंगे आज हम देखेंगे के grid computing होती है इससे पहले हम थोड़ा सा इसका ओबर वीव कर लेते हैं कि हम इसमें क्या के सीखेंगे सबसे पहले हम इसका introduction to grid computing definition इसके बाद real-time application इसके advantages disadvantages और फिर end पर हम इसकी देखेंगे conclusion तो सबसे पहले हम इसकी definition देखते हैं a grid is a set of information resources that are integrated to provide users with tools and applications that treat those resources as components with a virtual system of grid software को देख लेते हैं grid software solutions provide the underlining mechanisms necessary to create such systems including authentication and authorization resource discovery resource management communications and information services etc इसके बाद हम देखते हैं जी grid computer computing क्या होती है what is grid computing grid computing is the collection of computer resources from multiple locations to reach a common goal characteristics of grid no centralized control center scalability dynamic and adaptable how do grid works इसमें हम देखेंगे कि grid work कैसे करती है काम कैसे करती है कि अधे बादा है grid use networks to link the computing resources of many different computers the cyber glue binds all these resources together is called middleware there are many different types of middleware यहां middleware की काफी एक्साम हैं developed for many different types of grid middleware does all the work to connect users jobs to computing resources thereby hiding the grid's complexity from the user why do we need grids हमें grids की क्यों जरूरत है grids allow you to combine the sources of hundreds of computers to create a massively powerful fully complete and sim computing resource all accessible from the comfort of your own personal computer this means grids can react quickly to changing needs a tremendous resources of crisis situations like natural distors or epidemics हम इसे grid क्यों कहते हैं why it is called as grid the idea is that in future plugging into a computing grid will be as simple as plugging into an electrical grid and like an electrical grid user will simply plug in and use as much computing power as need without knowing where it comes far or how it was produced you will simply plug in and use as much as you need अब हम create environment का एक एक टिपिकल व्यू देख लेते हैं यहां परOOOO रिसोर्स प्रोकर लगा हूए और रिसोर्सस के साथ रख और जो रिसोर्स ब्रोकर n है वो यूजर के information server system collects the details of the available grid resources and the passes the information to the resource broker resource broker kya a resource broker distribute the jobs in an application to the grid resources based to user qos requirements and details of available grid resources for further execution method of grid computing grid computing के काफी methods है like distributed super computing high throat computing on demand computing data intensive computing collaborate computing logistical networking अब हम देख लेते हैं grid की applications computer computational services inherent part of all application data services scalable storage and access to distributed data sheets application service example like web service information service अब इसकी जो अग्सेंपल है वो www portal है knowledge services इसकी जो मसाल है data mining real-time implementation it extends the net nations of computational and data grids a grid which should provide the interfaces libraryís utiledury and programming api s to support the development effort required common tools and libraries for building rate applications includes high performance C++ as the message passing interference अब हम इसके अद्वांटेचिज देखलेते हैं अद्वांटेचिज में कैन्स साल लार्जर, मोर कंप्लेक्स प्राबलम इन शोर्टर ताइम एसेयर तो क्लाबरेट विद अर्गनिजेशिंस, में बेटर उस्टो एक्जिस्टिंग हाद्वेर अब हम डिसवेड़ेंटिचिज देख लेते हैं ग्रीड के, ग्रीड साफ्टवेर एंड स्टेंडर्स और स्टेंडर्स और स्टेल अवेलवेंग, लर्निंग करव टू गेट स्टार्टेड, नान इंटरेक्टिव जोब सब्मिशन, अब एंड पर हम इसकी जो है, वो कंक्लू एंड आई बिजंगर्श, अच्छिज टेख लेते हैं, ख्रयक्रिषॱ्टिक्स, अफग्रीड, विलबेंट आफ मिदल लेर ज्टू करय्पों डिजांन मत मेथ्ज बिजायन मेतव मेथ मीडल अबॉलवेर, ग्रीड शर्वष्ट्यस हैorarटने ब कर्केड जाहामत करें जिइ अगर किसी का कोई सवाल है तो वह पूश सकते हैं.